जय श्री कृष्णा। आइए सुनते हैं शनिवार के दिन शनिदेव और हनुमान जी की कथा। एक बार महावीर हनुमान श्री राम के किसी कार्य में व्यस्त थे। उस जगह से शनि देव जी गुजर रहे थे कि रास्ते में उन्हें हनुमान जी दिखाई पड़े। अपने स्वभाव की वजह से शनि देव जी को शरारत सूझी और वे उस राम कार्य में विघ्न डालने हनुमान जी के पास पहुंच गए। हनुमान जी शनि देव को चेतावनी दी और उन्हें ऐसा करने से रोका, पर शनि देव जी नहीं माने। हनुमान जी ने तब शनि देव जी को अपनी पूंछ से जकड़ लिया और फिर से राम कार्य करने लगे। कार्य के दौरान वे इधर-उधर खुद के कार्य कर रहे थे। इस दौरान शनि देव जी को बहुत सारी चोटें आईं। शनि देव ने बहुत प्रयास किया, पर बालाजी की कैद से खुद को छुड़ा नहीं पाए। उन्होंने हनुमते से बहुत विनती की, पर हनुमान जी कार्य में खोए हुए थे। जब राम कार्य खत्म हुआ तब उन्हें शनि देव जी का ख्याल आया और तब उन्होंने शनि देव को आज़ाद किया। शनि देव जी को अपनी भूल का एहसास हुआ और उन्होंने हनुमान जी से माफ़ी मांगी कि वे कभी भी राम और हनुमान जी के कार्यों में कोई विघ्न नहीं डालेंगे और श्री राम और हनुमान जी के भक्तों को उनका विशेष आशीष प्राप्त होगा। शनि देव जी श्री हनुमान से कुछ सरसों का तेल मांगा जिसे वो अपने घावों पर लगा सके और जल्द ही चोटों से उभर सके। हनुमान जी ने उन्हें वो तेल उपलब्ध करवाया और इस तरह शनि देव के जख्म ठीक हुए। तब शनि देव जी ने कहा कि इस याद में जो भी भक्त शनिवार के दिन मुझ पर सरसों का तेल चढ़ाएगा उसे मेरा विशेष आशीष प्राप्त होगा। शनिवार का दिन कई प्रकारों से खास होता है। शनि सन शब्द से बना है, जिसका अर्थ है उपेक्षित या ध्यान से हटना।
ज्योतिष शास्त्र में शनि ग्रह को मारक माना जाता है। शनिदेव इसके स्वामी हैं, जो इंसान के बुरे कर्मों के अनुसार उन्हें दंडित करते हैं। इसलिए शनिवार के दिन विशेष रूप से शनिदेव की पूजा की जाती है ताकि शनि के कोप से बचा जा सके। पर शनिवार के दिन संकट मोचन हनुमान जी की भी विशेष रूप से पूजा की जाती है, क्योंकि हम बता रहे हैं हनुमान और शनि एक दूसरे से बिल्कुल अलग हैं, लेकिन बहुत रूपों में समान हैं। शास्त्रों के अनुसार शनि की क्रूर दृष्टि हनुमान पर होने के कारण शनिदेव और हनुमान का रंग समान है। शास्त्रों में शनि देव द्वारा तपस्या करके शिव को प्रसन्न कर उनकी कृपा पाने का उल्लेख मिलता है। हनुमान संकट मोचन शनिदेव बुरे कर्मों का दंड देने वाले। शनिदेव सूर्य पुत्र हैं और हनुमान सूर्य उपासक, सूर्य के परम भक्त। शनि की अपने अपने पिता सूर्य से नहीं बनती। कहते हैं शनि ने सूर्य से युद्ध भी किया, जबकि हनुमान पर सूर्य की असीम कृपा मानी जाती है। माना जाता है कि सूर्य ने हनुमान को शक्तियां देकर महावीर हनुमान बनाया। शनि का जन्म अग्नि आग से हुआ है, जबकि हनुमान का जन्म पवन हवा से। शनिवार के तेल बेचना अशुभ होता है, जबकि हनुमान जी को तेल चढ़ाना शुभ माना जाता है। शिव की उपासना करने वाले शनि के कोप से हमेशा बचे रहते हैं। हनुमान के भक्तों पर भी शनि की कुदृष्टि कभी नहीं पड़ती। इसके पीछे एक धार्मिक पौराणिक कथा है। रावण एक बहुत बड़ा ज्योतिषी भी था। एक बार सभी देवों को हराकर उसने सभी नौ ग्रहों को अपने अधिकार में कर लिया। सभी ग्रहों को जमीन पर मुंह के बल लिटाकर ग्रहों को वह अपने पैरों के नीचे रखता था। उसका पुत्र पैदा होने के समय सभी ग्रहों को उसने शुभ स्थिति में रख दिया। देवताओं को डर भी था कि इस प्रकार रावण का पुत्र इंद्रजीत अजेय हो जाएगा, लेकिन ग्रह भी रावण के पैरों के नीचे दबे होने के कारण कुछ नहीं कर सकते थे।
शनि अपनी दृष्टि से रावण की शुभ स्थिति को खराब कर सकने में सक्षम थे, पर जमीन के बल होने के कारण वह कुछ नहीं कर सकते थे। तब नारद मुनि लंका आए और ग्रहों को जीतने के लिए रावण की भूरी भूरी प्रशंसा की और कहा, अपनी इस जीत को इन ग्रहों को उन्हें दिखाना चाहिए जो कि जमीन से बल लेटे होने के कारण वे नहीं देख सकते थे। रावण ने नारद की बात मान ली और ग्रहों का मुंह आसमान की ओर कर दिया। तब शनि ने अपनी मारक दृष्टि से रावण की दशा खराब कर दी। रावण को बात समझ आई और उसने शनि को कारागृह में डाल दिया और वह भाग न सके, इसलिए जेल के द्वार पर इस प्रकार शिवलिंग लगा दी कि उस पर पांव रखे बिना शनिदेव भाग न सके। तब हनुमान ने लंका आकर शनिदेव को अपने सिर पर बिठाकर मुक्त कराया। शनि के सिर पर बैठने से हनुमान कई बुरे चक्रों में पड़ सकते थे। यह जानकर उन्होंने ऐसा किया। तब शनि ने प्रसन्न होकर हनुमान को अपने मारक कोप से हमेशा मुक्त रहने का आशीर्वाद दिया और एक वर मांगने को कहा। हनुमान ने अपने भक्तों को हमेशा शनि के कोप से मुक्त रहने का आशीर्वाद मांगा। इसलिए कहते हैं कि जो भी हनुमान की उपासना करता है उस पर शनि की दृष्टि कभी नहीं पड़ती।